हेलो एवरीवन, NISHA KI HEALTHY RASOI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज आपने देखते ही समझ गया होगा कि मैं आज क्या बना रही हूँ। तो ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनने वाली है। तो आप बिना वीडियो को स्किप किए देखिए, आपको बहुत ही अच्छे तरीके से ये noodles बनाने आ जाएंगे, वो भी घर पर। तो आप देख सकते हैं कि कितनी ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है। तो आप इस तरीके से अगर बनाएंगे तो बच्चे बड़ी सभी को पसंद आएंगे। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाना है। तो सबसे पहले हम एक पैन ले लेंगे और उसमें हम दो से तीन ग्लास पानी डालेंगे। तो आप जितना बना रहे हो उसी अनुसार लें, ताकि noodles में अच्छी तरह से डूब जाए, उतना ही पानी लेना है। तो देखिए जब पानी गर्म हो जाएगी तो उसमें हम थोड़े से नमक और थोड़े से Oil डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद हम सभी noodles को इसमें ऐड कर देंगे। तो इस तरीके से आप धीरे-धीरे हाथों से उसमें डाल दें और वो खुद ही पानी में डूबते ही वो नरम हो जाएंगे और ये इस तरीके से देखिए हो जाएंगे। तो इसे बस दो से तीन मिनट ही हमें बॉयल करना है, ज़्यादा ना बॉयल करें, नहीं तो आपस में चिपकने लगेंगे और ज़्यादा ही पक जाएंगे। तो आप दो से तीन मिनट होते ही इसे निकाल लें, क्योंकि जब हम इसे भूनेंगे तो भी इसे पकाना ही है, तो इसलिए थोड़ा ही इसे पकाएं, तभी अच्छे और खिले-खिले बनेंगे। तो ये देखिए हमारे noodles अब बॉयल हो चुके हैं। चलिए अब इसे हम एक चलनी में निकाल लेते हैं। तो आप इस कोई भी जाली, जालीदार चलनी ले लें और उसमें इसके ऐड करके इसे छान लें और फिर से इसे हम इसे ठंडे पानी में इस तरीके से करेंगे ताकि ये आपस में चिपके ना। और इसे ठंडे होने का इंतज़ार करेंगे। तो थोड़े ठंडे हो जाएं तो ही बनाएं, नहीं तो गरम-गरम में ये चिपकने लगते हैं। तो इस तरीके से आप इसे कर लीजिएगा। तो देखिए अब इसे हम निकाल लेते हैं और इसे हम ठंडा होने देंगे। तो चलिए इसे रख देते हैं और फिर से हम पैन चढ़ाएंगे और उसमें Oil डाल देंगे दो चम्मच के लगभग, और इसमें हम कटे हुए लहसुन, अदरक, हरी मिर्च ऐड कर देंगे। तो बस थोड़ा सा ही इसे भून लेना है इस तरीके से चलाकर। और उसके बाद हम इसमें एक कटे हुए प्याज, एक कटे हुए शिमला मिर्च, एक कटे हुए गाजर ऐड कर देंगे और इसे भी हम पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर चलाएंगे। आप लो फ्लेम पर ना चलाएं, नहीं तो ये ज़्यादा ही पक जाएंगे और अच्छे नहीं बनेंगे। तो आप इसे हाई फ्लेम पर ही भुनें। तो चलिए अब इसमें हम कटे हुए पत्ता गोभी भी ऐड कर देंगे और इसे भी हम दो मिनट के लिए इनके साथ भून लेंगे। तो दोस्तों आप इन सब्जियों के बगैर भी आप ये noodles बना सकते हैं, लेकिन ये सब्जियां डाल के बनाने से ये और भी टेस्टी बनते हैं और हेल्दी बनते हैं। तो अगर आपके पास रहे तो आप डाल दें, नहीं रहे तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए दो मिनट के बाद ये भून चुकी है। तो चलिए इसमें बॉईल किए हुए noodles ऐड कर देते हैं। तो इस तरीके से हाथों की मदद से आप डाल दें। तो देखिए ये कितनी ही खिली खिली noodles हैं। आप भी मेरे तरीके से बनाएंगे तो आपकी भी इसी तरह बनेंगे।
तो चलिए इसमें कुछ सॉसेस डाल देते हैं। तो green chilli sauce, soya sauce, vinegar, tomato ketchup और इसमें Chilli flakes डालेंगे थोड़ा सा। इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए मैं अच्छे से इसे मिक्स कर रही हूँ ताकि सभी मसाले एक और से मिल जाएं। तो इसे हमें अच्छे से मिक्स करके पाँच मिनट के लिए भून लेना है। तो इसके बाद हम और भी कुछ थोड़े मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इन सॉसेस के साथ। तो दोस्तों आप किस तरह से noodles बनाते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए सॉसेस मिलने के बाद इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा मसाला डाल देंगे। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे। तो ये देखिए मिक्स करना ज़रूरी है क्योंकि सभी और मसाले मिल जाएं। तो सच में दोस्तों इस तरह से आप बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो आप मेरे कहने पे एक बार मेरे तरीके से ये रेसिपी बना कर देखिए, आपकी कोई भी मिस्टेक नहीं होगी और बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगी। तो ये देखिए मैं प्लेट में सर्व करके आपको दिखाती हूँ कितनी ही ये खिली खिली और टेस्टी बन के तैयार हुई है। तो आप देख सकते हैं। तो चलिए कुछ पत्ता गोभी ऊपर से और केचप डाल के गार्निश कर देंगे। तो देखिए बाज़ार से भी अच्छे बनकर तैयार हो गए हैं हमारे ये noodles, या आप इसे चाउमीन भी कह सकते हैं। तो जाइए देर ना करिए, एक बार मेरे तरीके से ये रेसिपी बना कर देखिए, बच्चे बड़े सब आपकी तारीफ़ ही करते रह जाएंगे। तो बाज़ार से लाना बंद करिए और जाइए घर पर बनाइए ये टेस्टी और हेल्दी noodles या चाउमीन, जो भी आप कहते हो। तो सभी लोग अधिकतर बाहर से ही ख़रीद के लाते हैं। अगर इस तरीके से आप बनाएंगे तो बच्चे बड़े सब बाहर के खाने भूल जाएंगे। तो दोस्तों अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती हो तो NISHA KI HEALTHY RASOI channel को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you, bye bye.